दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे tarbooj ki intercropping farming के बारे में। intercropping farming का दोस्तों सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि एक ही समय में और एक ही खर्चे में हम दो फसलों से एक साथ उत्पादन ले सकते हैं। इससे हमारा सबसे बड़ा बेनिफिट ये निकल के आता है कि हमारा जो मुनाफा होता है वो डेढ़ से दो गुना तक बढ़ जाता है। जैसे कि हम तरबूज की फसल लगा रहे हैं और उसके साथ में किसी दूसरी फसल की intercropping कर रहे हैं तो उसी खर्चे में हमारी वो दूसरी फसल निकल के आ जाती है। तरबूज के साथ में किसी दूसरी फसल की अगर हम intercropping कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें कुछ ऐसी फसलों का चुनाव करना चाहिए जो तरबूज के साथ में आसानी से ग्रो हो जाए, यानी कि तरबूज से ज़्यादा समय तक वो चलती रहे। क्योंकि दोस्तों तरबूज की फसल जो होती है वो लगभग तीन महीने की होती है। मैक्सिमम अगर आप लेके चलें तो लगभग साढ़े तीन महीने में आपकी तरबूज की जो Crop होती है वो समाप्त हो जाती है, यानी कि जो उत्पादन जितना निकलना होता है वो तीन साढ़े तीन महीने में तरबूज की फसल उत्पादन देके और ख़त्म हो जाती है। उसके बाद में अगर दूसरी फसल की हम intercropping इसके साथ में कर लेते हैं, उसके बाद में यहाँ पर हमें ऐसी फसल को लेना चाहिए जैसे ही हमारी तरबूज की फसल ख़त्म हो उसके बाद में दूसरी फसल से हमें उत्पादन मिलना शुरू हो जाए। तो ऐसी फसलों का अगर हम चुनाव करते हैं और अगर इस तरह से intercropping करके अगर हम सब्जियों की खेती करते हैं तो यहाँ पर हमारा जो मुनाफा होता है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है, उत्पादन भी हमारा काफ़ी बढ़ जाता है और मुनाफा भी इससे हमारा डेढ़ से दो गुना तक बढ़ जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कौन सी फसल है ऐसी जिसको हम तरबूज की फसल के साथ में लगा सकते हैं, लगाने का सही तरीका कौन सा है, कितना बेनिफिट निकल के आ सकता है। कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो आज का ये वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिएगा। चैनल पर नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि समय समय पर आपको खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियोज मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu. दोस्तों तरबूज के साथ में आपको कौन कौन सी फसलों का चुनाव करना होता है intercropping के लिए, उसके लिए हम थोड़ा सा आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तरबूज के साथ में अगर हम किसी भी तरह की intercropping करते हैं, किसी भी फसल को लेते हैं तो उसको लगाने का सही तरीका कौन सा होता है। किसी भी फसल की intercropping हम अगर करते हैं तो ये हमें शुरुआत से ही लेके चलना पड़ेगा। जिस समय हम ज़मीन की तैयारियां कर रहे हैं उसी समय हमें तय करना पड़ेगा कि हमें intercropping करनी है और intercropping की जो तैयारियां हैं वो हमें शुरुआत से ही कर लेनी पड़ती हैं। जैसे ही आपकी ज़मीन की तैयारियां शुरू हो जाएं और उसके बाद में जब आप बेड बना रहे हैं तो सबसे पहला आपको बेड बनाते समय ये ध्यान रखना है कि बेड की जो चौड़ाई है वो आपको थोड़ी सी ठीक ठाक रखनी है। कुछ किसान भाई बेड की जो चौड़ाई होती है वो काफ़ी कम लेके चलते हैं, जो प्लास्टिक मल्च वगैरह नहीं लगाते हैं वो काफ़ी पतला बेड लेके चलते हैं। ढाई से तीन फीट मिनिमम चौड़ाई होनी चाहिए आपके बेड की अगर आप तरबूज के साथ में intercropping कर रहे हैं, किसी दूसरी फसल को ले रहे हैं। लगभग ढाई से तीन फीट आपको बेड की चौड़ाई रखनी है। और उसके बाद में अगर आप प्लास्टिक मल्च लगा रहे हैं, भाई तरबूज की फसल कर रहे हो तो प्लास्टिक मल्च तो आपको ज़रूरी लगानी पड़ेगी, चाहे आप जनवरी में लगाएं या आप फरवरी में लगाएं, चाहे आप मार्च महीने में तरबूज की खेती करें, प्लास्टिक मल्च आपको ज़रूर लगानी पड़ती है। तरबूज की फसल से अगर आपको अच्छा उत्पादन लेना है तो प्लास्टिक मल्च तो आपको लगानी ही पड़ेगी। तो यहाँ पर अगर आप प्लास्टिक मल्च ले रहे हैं, पच्चीस माइक्रोन की ले रहे हैं या इक्कीस माइक्रोन की ले रहे हैं, आपको डबल होल में लेनी है। पहली बात तो आपको प्लास्टिक मल्च जो है प्री होल में आती है वो ले लेनी है, जिसमें ऑलरेडी जिग जैक होल निकले हुए आते हैं, यानी कि डबल लाइन में होल निकले हुए आएंगे। काफी kisan भाई जो जिग जैक नहीं समझते हैं वो मैं आपको बता देता हूं, यानी कि आमने सामने प्लास्टिक मल्च पे दोनों तरफ जो है होल निकले हुए आएंगे, उसको जिग जैक होल बोलते हैं। तो जिग जैक होल में आपको प्लास्टिक मल्च लेनी है और उसके बाद में सबसे पहले आपको अपने तरबूज के बीजों की बुआई करनी है। जब आप अपने तरबूज के बीजों की बुआई कर रहे हैं तो वो आपको सिर्फ सिंगल लाइन में अपने बीजों की बुआई करनी है, यानी प्लास्टिक मल्च के एक साइड में जो होल है उन्हीं होल में तरबूज के बीजों की बुआई करनी है, यानी वन साइड होल में आपको बीजों की बुआई करनी है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो आप जिगजैग होल में प्लास्टिक मल्च लेंगे उनमें दोनों तरफ आपको होल निकले हुए मिलेंगे। तो एक साइड में आपको जो है अपने तरबूज के बीजों की बुआई कर देनी है और दूसरी साइड आपको जो है वो खाली छोड़ देनी है। उसके बाद में जैसे ही आपके तरबूज के बीजों की बुआई कंप्लीट हो जाए उसके बाद में आपको करनी है दूसरी फसल की वहां पे intercropping. दूसरी फसल की intercropping आपको सामने वाले होल जो आपने खाली छोड़े हैं, जो लाइन आपने प्लास्टिक मल्च पे होल की खाली छोड़ी है, वहां पर आपको दूसरी फसल का चुनाव करना है। वहां पर आपको दूसरी फसल की या तो सीड सोविंग करनी है और या फिर आपको जो है प्लांटेशन करना है, अगर आप प्लांटेशन वाली फसलें वहां पर ले रहे हैं। और बेलवर्गीय सब्जियों में intercropping हम बेलवर्गीय सब्जियों की तो कर नहीं पाएंगे, तो यहाँ पर हमें प्लांटेशन वाली सब्जियां लेनी है। तो अगर आप तरबूज के साथ में किसी अच्छी फसल को लेना चाहते हैं जो अच्छा उत्पादन दे सके, लंबे समय तक उत्पादन दे सके और लंबे समय तक अच्छे मंडी भाव दे सके, तो यहाँ पर आप ले सकते हैं हरी मिर्ची। हरी mirchi ki kheti दोस्तों आप जो है तरबूज के साथ में intercropping आराम से कर सकते हैं। हरी मिर्ची का अगर आप प्लांटेशन करेंगे तो आपकी हरी मिर्ची जब तक आपको उत्पादन देना शुरू करेगी तब तक आपका जो तरबूज है वो उत्पादन देकर समाप्त हो चुका होगा और उसके बाद में हरी मिर्ची आपको जो है लंबे समय तक उत्पादन भी देती रहेगी। और तरबूज के साथ में हरी मिर्ची का प्लांटेशन जो है वो आराम से हो जाता है। कहने का मतलब है intercropping इन दोनों फसलों की आराम से हो जाती है। कुछ और फसलें अगर बेलवर्गीय सब्जियों की हम ले, जैसे लौकी और तोरई वगैरह जो फसलें होती हैं, उनके साथ में हम मिर्ची वगैरह या किसी भी तरह की जो intercropping करते हैं वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि लौकी और जो तोरई वगैरह की बेलें होती हैं वो ऊपर की साइड में चलती हैं। आपको आपने कभी देखा होगा कि जमीन के ऊपर उसकी लताएं नहीं होती है, आगे से उठी हुई होती है, तो जमीन से ऊपर उठकर वो चलती हैं। तो उसमें अगर आप मिर्ची वगैरह या किसी अन्य प्रकार की फसलों की intercropping करेंगे तो वो आपकी दूसरी फसल को नहीं होने देंगी, यानी कि उनकी लताएं जो है वो दूसरी चीज को लपेटे में भी ले लेती हैं, जैसा कि आपने वीडियो में देख लिया होगा। तो इस तरह से तरबूज की फसल में ऐसा कुछ नहीं होता है। तो तरबूज की जो फसल होती है वो जमीन पर लग के चलती है और दूसरे प्लांट को अपने लपेटे में वो थोड़ा कम लेती है। हालांकि एकदम सामने जो प्लांट आ जाता है लताओं के सामने से तो उसको जरूर वो ले लेती हैं, बाकी इतना ज़्यादा लपेटे में नहीं लेती हैं। और लताओं का एंगेजमेंट भी बाड़ी में इतना ज़्यादा तरबूज की खेती में नहीं होता है। लेकिन सबसे अच्छा ये रहेगा तरबूज के साथ में अगर आप मिर्ची का intercropping कर रहे हैं तो तरबूज के साथ में intercropping आप जो है तब करें, यानी कि मिर्ची का प्लांटेशन आप तब करें जब जो है करीब करीब आपके तरबूज की लताओं की बढ़वार होनी शुरू हो जाए, ताकि प्लास्टिक मल्च पे जहां पे आप प्लांटेशन करेंगे वहां से सारी बेलें हट जाएंगी, वो दूर निकल जाएंगे, उनके नाल जो होते हैं आगे का जो tarbooj ki bell का सिरा होता है वो वहां से दूर चला जाएगा। उसके बाद में अगर आप intercropping करेंगे तो मिर्ची की फसल को आपकी तरबूज की फसल कहीं भी डिस्टर्ब नहीं करेगी। और काफ़ी किसान भाई जो है तरबूज के साथ में मिर्ची का intercropping करते हैं और काफ़ी अच्छा उत्पादन और काफ़ी अच्छा मुनाफा मिल जाता है। जैसे कि दोस्तों tarbooj ki kheti अगर आप एक एकड़ में कर रहे हैं और एक एकड़ में तरबूज से आपको दो लाख रुपए का मुनाफा मिलता है, तो वहीं पर अगर आप तरबूज के साथ में मिर्ची की intercropping करेंगे तो आपका मुनाफा डबल हो सकता है, यानी कि चार लाख रुपए तक जा सकता है। क्योंकि tarbooj ki kheti से तो आपको मुनाफा मिलेगा ही, जो उत्पादन मिलना है, जो मंडी भाव मिलने हैं वो तो आपको मिलेंगे ही, लेकिन साथ में अगर आपने मिर्ची की intercropping कर दी तो उसके बाद में भाई आपको मिर्ची की जो फसल होती है वो काफी लंबे समय तक उत्पादन देती रहती है। तरबूज की फसल आपकी तीन महीने में खत्म हो जाती है, लेकिन मिर्ची की जो फसल होती है वो सात आठ महीने तक लगातार उत्पादन देती रहती है। अगर कभी कभार मंडी भाव डाउन भी आ जाते हैं तो मिर्ची के जो मंडी भाव होते हैं वो वापस बढ़ने की संभावना भी रहती है। और इतने लंबे समय तक उत्पादन मिलेगा तो आठ महीने तक जिस फसल का उत्पादन मिलता है तो ये तो जरूरी नहीं है कि आठ महीने तक लगातार ही मिर्ची के जो मंडी भाव होंगे वो डाउन रहेंगे। और उत्पादन भी tarbooj ki kheti से आपको मिर्ची का जो है वो कम नहीं मिलता है और मंडी भाव भी इसके काफ़ी अच्छे आपको मिल जाते हैं। तो मुनाफा जो है आपका वो कहीं ना कहीं इससे डबल हो सकता है अगर आप तरबूज के साथ में मिर्ची की intercropping कर लेते हैं। आज के वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।